So welcome to Shukla study point, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो के माध्यम से हम चर्चा करेंगे बीए द्वितीय वर्ष चतुर्थ सेमेस्टर के मॉडल पेपर के बारे में, खास करके हिंदी साहित्य का यह मॉडल पेपर होगा। आपकी परीक्षाओं में हिंदी साहित्य में जो पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनके बारे में चर्चा करूंगा। हल मॉडल पेपर है ये 2023 की परीक्षाओं के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्नों पर चर्चा होने वाली है। सभी दोस्तों को बुला लीजिए अपने जितने भी लोग आ चुके हैं। ओके, अब की बार ऐसे ही प्रश्न आपकी परीक्षा में आने वाले हैं, तो इन प्रश्नों को एकदम से रट लीजिएगा। हिंदी साहित्य मतलब हिंदी साहित्य में खास करके जब आप द्वितीय वर्ष में जाते हैं, द्वितीय वर्ष में आपको दो सेमेस्टर पढ़ना होता है, एक तो थर्ड सेमेस्टर एक 4th semester. तो थर्ड सेमेस्टर की अगर बात की तो उसमें आपको क्या पढ़ना था, हिंदी गद्य के बारे में, तो आप उसका पेपर दे चुके हैं। आप पहुंच चुके हैं आप 4th semester में, आपको पढ़ना पड़ेगा अब hindi anuwad के बारे में। किसके बारे में भैया? hindi anuwad के बारे में पढ़ना है। तो हिंदी अनुवाद से जो बढ़िया बढ़िया प्रश्न है आपके ऑब्जेक्टिव, उनके बारे में आज के वीडियो के माध्यम से चर्चा करूंगा। ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं होगा यह। इसके बाद में एक लाइव क्लास में लूँगा जिसमें लगभग और लगभग 100 से अधिक ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्नों को एक ही बार में मैं डिस्कस करूँगा लाइव। तो उसके लिए आप तैयार हो जाइए, एक दो दिनों में ही वो क्लास आने वाली है आपकी, हो सकता है परसों या कल तक वो क्लास आपकी आ जाए, ठीक है। तो उसके लिए आप तैयार हो जाइए। बाकी मैंने सोचा कि कुछ चीज़ें आपको दे दी जाए, बहुत ज़्यादा कमेंट्स आपके आ रहे थे, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। और एक प्रकार से इसका जो बड़ा वाला फॉर्म आएगा उसमें जहाँ पर ये लिखा हुआ है मोस्ट इंपॉर्टेंट मतलब कि MCQs जो लिखा हुआ है, इसके स्थान पर वहाँ पर टॉप 100 या फिर ऐसे कुछ लिखा रहेगा, 150 MCQ जैसे पॉलिटिकल साइंस के मैंने करवाए हैं, वैसे मैं हिंदी साहित्य के लाइव करवा दूंगा। लगभग 1-1.5 घंटे की क्लास होगी, उसमें हम विस्तार से चर्चा करेंगे। यहाँ पर हम जान लेते हैं कि भाई जो है कैसे कैसे प्रश्न आने वाले हैं। देखिए पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे। पहला प्रश्न है कि वद धातु का अर्थ क्या है। ऑप्शन ए दिया है बोलना, बी दिया है कहना, सी दिया है आ और बा दोनों, और डी ऑप्शन दिया है इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर क्या होगा फटाफट से बताने का प्रयास करेंगे। वद धातु का क्या अर्थ होता है भाई? तो वद धातु का क्या अर्थ होता है? वद धातु का अर्थ होता है बोलना और कहना, दोनों होता है इसका मतलब, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी लगा दीजिएगा, आ और बा दोनों करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपसे बन सकता है एग्जाम में कि अध्ययन की सुविधा के लिए अनुवाद के वर्गीकरण का रूप क्या है, बताएं। रूप है भारतीय मत या पाश्चात्य मत या फिर ये दोनों। तो अध्ययन की सुविधा के लिए अनुवाद के वर्गीकरण का जो रूप है, खास करके भारतीय मत भी खास करके रहा है और पाश्चात्य मत भी रहा है, तो आप लगाएंगे ऑप्शन नंबर सी, आ और बा दोनों करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपका है भारतीय मत कितने उपवर्ग है, मतलब भारतीय मत के कितने उपवर्ग हैं बताएं। 2 हैं, 3 हैं, 4 है या 5 है। तो बिल्कुल भारतीय मत के कितने उपवर्ग हैं भाई? भारतीय मत के 2 उपवर्ग हैं। अच्छा, ये उपवर्गों के बारे में चैप्टर नंबर 1 जब मैं चर्चा करूंगा, खास करके चैप्टर नंबर 1 का आपके नाम है अनुवाद का अर्थ, स्वरूप और महत्व, तो उसके बारे में हम चर्चा कर लेंगे, ठीक है। भारतीय मत जो है महत्व के बारे में और पाश्चात्य मत के उपवर्गों के बारे में, सभी के बारे में हम चर्चा करेंगे, ठीक है। जहाँ आप देखते हैं कि खास करके जो है जैसे भोलानाथ तिवारी ने क्या कहा, डॉक्टर रीता रानी पालीवाल ने क्या कहा। पाश्चात्य मत में हम देखेंगे जैसे कि न्यूयॉर्क महोदय, इसके अलावा हार्टमैन और स्टार्क महोदय, हॉलिडे, नाइडा और रेबर, इन लोगों ने क्या कहा अनुवाद को लेकर के, तो इस पर हम चर्चा करेंगे विस्तार से, तो उसको लेकर के आप टेंशन मत लीजिएगा, ठीक है। अभी ये आप लोगों के लगातार कमेंट्स आ रहे थे, उसको लेकर के, उसको ध्यान में रख करके मैंने सोचा कि आपको बता दिया जाए, ठीक है। ये बात आप ध्यान रखेंगे। भारतीय वर्ग कौन कौन सा है? भारतीय वर्ग के दो उपवर्ग है। कौन कौन से दो उपवर्ग हैं? पहला उपवर्ग है भैया कौन सा? संस्कृत के विद्वानों की अवधारणाएं हैं, और दूसरा जो आपका है खास करके वो कौन सा? हिंदी के विद्वानों की अवधारणाएं। तो एक तो संस्कृत के विद्वानों की अवधारणाएं हैं भारतीय मत में, और एक हिंदी के एक प्रकार से जो विद्वान हैं उन्होंने कुछ अवधारणाएं दी है अनुवाद की, तो उसके बारे में यहाँ पर चर्चा करनी। तो दो हैं, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। संस्कृत विद्वानों की अवधारणाओं में खास करके जैसे शब्द कल्पद्रुम कोश हो गया उसके अनुसार, इसके अलावा शब्दार्थ चिंतामणि कोश में बताया गया है, तो ये सब। इसके अलावा ऋग्वेद हो गया, पाणिनि ने बताया है, ठीक है, भर्तृहरि महोदय ने भारत अनुवाद के बारे में बताया है, तो ये सब है। इसके अलावा हिंदी विद्वानों की जो अवधारणाएं हैं उनमें डॉक्टर भोलानाथ तिवारी, डॉक्टर रीता रानी पालीवाल, और पाश्चात्य विचारकों में तो तमाम सारे विद्वानों का नाम, पटनायक वगैरह मैंने आपको बता ही दिया, जेसी फेटवर्ड जो कि अंग्रेजी भाषा विद्वान है उन्होंने, न्यूयॉर्क महोदय, हार्टमन और स्टार्क, इन सभी के अनुसार हम चर्चा करेंगे, चीज़ों के बारे में आपको बताएंगे, बोर्ड पर समझाने का प्रयास करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपका आ चुका है, अनुवाद के स्वरूप के संबंध में संस्कृत की कितनी प्रमुख अवधारणाएं हैं? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। अनुवाद के स्वरूप के संबंध में संस्कृत की कितनी अवधारणाएं हैं भाई? तो कितनी अवधारणाएं हैं? बिल्कुल चार अवधारणाएं हैं अनुवाद के स्वरूप के संबंध में संस्कृत की। कितनी अवधारणाएं हैं? चार अवधारणाएं हैं। चारों अवधारणाओं के बारे में मैंने आपको बता दिया था ऑलरेडी, ठीक है। तो उन चारों के बारे में चर्चा हम करेंगे, ठीक है। जैसे कि शब्द कल्पद्रुम, ठीक है, ये भी एक कोश, शब्दार्थ चिंतामणि कोश, ऋग्वेद, पाणिनि, भर्तृहरि, ये सब, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी 4। अगला प्रश्न आप देखेंगे, अनुवाद के स्वरूप के संबंध में संस्कृत की प्रमुख अवधारणा है। शब्द कल्पद्रुम कोश है बिल्कुल, शब्दार्थ चिंतामणि कोश ये भी है, ऋग्वेद भी है। ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा, उपर्युक्त सभी। ये सभी मतलब इस अनुवाद के स्वरूप के संबंध में संस्कृत की प्रमुख अवधारणाओं में तीनों शामिल हैं, तो ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा, उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, अनुवाद के सार्थक स्वरूप की संरचना का प्रमुख तत्व इनमें से कौन सा? संप्रेषण, मूल कथ्य का संस्करण या संस्कृति का संस्करण या फिर उपर्युक्त सभी। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? बिल्कुल अनुवाद के सार्थक स्वरूप की संरचना का जो प्रमुख तत्व है उसमें संप्रेषण भी शामिल है, मूल कथ्य का संस्करण भी शामिल है, संस्कृति का संस्करण भी शामिल है। ऑप्शन नंबर इसका डी लगा दीजिएगा, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा, उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपका आ चुका है, प्रश्न अगले चैप्टर से आपका है, बहुत ही बढ़िया प्रश्न है। एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और लाइक कर दीजिए जितने भी लोग देख रहे हो फटाफट से। ओके चलिए, आगे समझने का हम प्रयास करते हैं भाई, आगे समझने का प्रयास करते हैं। लिप्यंतरण शब्द के उत्तरार्ध में किसकी ध्वनि इंगित होती है, फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे। ये जो प्रश्न चैप्टर का आपके नाम है, उस चैप्टर का क्या नाम है भाई, लिप्यंतरण। अनुवाद के अन्य रूपों में जैसे कि लिप्यंतरण हो गया, मशीनी अनुवाद हो गया, तो इसके बारे में चर्चा करेंगे, ठीक है। जैसे उदाहरण के रूप में अगर समझे, लिप्यंतरण का मतलब होता है जैसे कि खास करके देवनागरी लिपि में अगर मान लेते हैं, मैं कहूँ देवनागरी लिपि में कि मेरा नाम सुरेश है, मैं लिख दूँ कि भाई ये मेरा नाम सुरेश है या फिर मेरा नाम शिवम है, मैं अपना नाम ही बोल देता हूँ, मेरा नाम शिवम है, ये हो गया तो देवनागरी में। लेकिन अगर यही गुजराती लिपि में हमको लिखना होगा तो हम क्या लिखेंगे, मारू नाम शिवम छे। क्या लिखेंगे, मारू नाम शिवम से, शिवम छे, ठीक है। और अंग्रेजी में अगर हम इसको लिखेंगे तो मेरा जो है मेरा नाम आप ऐसे लिखेंगे, ये इस प्रकार से, ये मेरा नाम, ठीक है। तो ये एक प्रकार से क्या हो गया, ये लिप्यंतरण हो गया। इसके बारे में हम चर्चा करेंगे, चीज़ों के बारे में आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को आप नज़र डालेंगे। प्रश्न है कि लिप्यंतरण शब्द के उत्तरार्ध में किसकी ध्वनि इंगित होती है। उत्तरार्ध मतलब बाद में, ठीक है। तो लिप्यंतरण शब्द के उत्तरार्ध में किसकी ध्वनि इंगित होती है भाई, तो होती परिवर्तन की ध्वनि। अंतरण, अंतरण माने क्या होता है, परिवर्तन। तो परिवर्तन की ध्वनि क्या होती, इंगित होती है। ऑप्शन नंबर ए लगा दीजिएगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया, लिप्यंतरण का संधि विच्छेद क्या होगा। बहुत बढ़िया प्रश्न एग्जाम में आ सकता है। लिपि प्लस अंतरण, लिपि प्लस अंतरण कहाँ पर आपको मिला, लिपि प्लस अंतरण is equal to लिप्यंतरण, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी लगा दीजिएगा, करेक्ट आंसर आपका है। अगला क्वेश्चन आपसे बन सकता है भाई, लिप्यंतरण के कितने प्रकार होते हैं। लिप्यंतरण के कितने प्रकार है भाई, 2 प्रकार है, 3 प्रकार है, 4 है या 5 है, बताएं। तो लिप्यंतरण के 4 प्रकार होते हैं, ऑप्शन नंबर इसका सी लगा दीजिएगा। अच्छा, वो 4 प्रकार कौन कौन से हैं, इसको लेकर के आप भ्रम में मत पड़िएगा, मैं विस्तार से हर एक चीज़ के बारे में चर्चा करूंगा। चैप्टर नंबर 2 जब पढ़ाऊंगा तो लिप्यंतरण के चारों जो है चीज़ों के बारे में मैं आपको बता दूंगा विस्तार से, ठीक है। तो उसको लेकर के आप चिंता बिल्कुल भी नहीं करेंगे। आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास हम करते हैं, ठीक है। चलें, अगला प्रश्न आपका आ चुका है, लिप्यंतरण का प्रकार है, बताएं। लिप्यंतरण का प्रकार है, फटाफट से बताने का प्रयास करेंगे। लिप्यंतरण का प्रकार देखिए, ध्वन्यमयात्मक, ठीक है, ध्वन्यात्मक, मार्फोलॉजी, मिश्रित, ये सब खास करके आप देखेंगे तो ये सब खास करके मार्फोलॉजी हो गया, ध्वन्यात्मक हो गया, मिश्रित, ये सब लिप्यंतरण का ही एक प्रकार है। ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा, उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, इन सभी को मैं समझाऊंगा, लेकिन आप लोगों को एक थोड़ा सा झांकी, एक ट्रेलर के रूप में मैं दे रहा हूँ इस वीडियो को। बाकी एक लाइव क्लास आपकी होगी जिसमें मैं विस्तार से चर्चा कर दूंगा तमाम सारे प्रश्नों पर। अनुवाद के लिए किस शब्दकोश की आवश्यकता होती है भाई, भाषिक, द्विभाषिक, बहुभाषिक या इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर क्या होगा, अनुवाद के लिए किस शब्दकोश की आवश्यकता होती है, तो द्विभाषिक शब्दकोश की आवश्यकता होती है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, मनुष्य को मशीन का सहयोग कितनी तरह से प्राप्त होता है? बताएं सभी लोग, मनुष्य को मशीन का सहयोग कितनी तरह से प्राप्त होता है भाई? तो दो तरीके से प्राप्त होता है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर आ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ चुका, मशीनी अनुवाद प्रणाली की जटिलता का मुख्य स्रोत है, बताएं। देखिए, मशीनी अनुवाद प्रणाली की जटिलता का मुख्य स्रोत है मूल भाषा के व्याकरणिक स्तर बिल्कुल है, लक्ष्य भाषा के व्याकरणिक स्तर ये भी है, और भाषिक पक्ष और शब्दावली, ये सब खास करके जटिलता के मुख्य स्रोत हैं मशीनी अनुवाद प्रणाली के। तो ऑप्शन नंबर क्या लगाएंगे? उपर्युक्त सभी करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका डी ऑप्शन। तो आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चंस आपके लिए हैं, ठीक है। और बाकी क्वेश्चंस जो हैं आपके लगभग आपके 100 से अधिक यानी लगभग 120 130 प्रश्नों को मैंने तैयार किया है। जल्द ही आपके लिए मैं उसको लेकर के आ रहा हूँ। लाइव क्लास कल या परसों आपकी क्लास होगी लाइव, कल 8 बजे आप यहाँ आ जाइएगा। वैसे कल 8 बजे ही क्लास ले ली जाए, ठीक है। तो कल रात के 8 बजे या 9 बजे दोनों टाइम में से किसी एक टाइम आपको लाइव क्लास मिलेगी। लाइव फॉर्म में मैं आऊँगा और सारे चीज़ों पर चर्चा करूँगा, इन सभी प्रश्नों पर भी चर्चा करूँगा। तो आप सभी लोग कल रात में 8 बजे या 9 बजे आप लाइव अवश्य जुड़िएगा, ठीक है। ये एक ट्रेलर था कि इसी प्रकार से हम प्रश्नों को समझेंगे, उसमें हम चीज़ों को समझते हुए भी आगे बढ़ेंगे। तो आप लोग क्या करेंगे, कल रात के 8 बजे अवश्य जुड़िएगा। धन्यवाद, मिलती है नेक्स्ट वीडियो में। और भी तमाम प्रकार के प्रश्नों को हमने इसमें रखा है जो कि आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होंगे। बहुत सारे प्रश्नों को हमने इसमें रखने का प्रयास किया है, बहुत ही प्रश्न है और इम्पोर्टेंट प्रश्न है, ठीक है। तो आप सभी लोग जुड़ जाइएगा। और भी तमाम सारे प्रश्नों को हमने इसमें रखने का प्रयास किया है, चर्चा करते रहेंगे हम समय पर, ठीक है। तो hindi anuwad एक प्रकार से हल मॉडल पेपर 2023, और यहाँ पर जो यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ लिखा हुआ है, यहाँ पर टॉप 100 या टॉप 120 यानी 120 प्रश्नों की 120 MCQs लिखा हुआ मिलेगा। वह वीडियो कल रात 8 बजे आपकी लाइव होगी, ठीक है, कल रात 8 बजे। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बनाए रखिएगा। आज कोई क्लास होने वाली नहीं थी, लेकिन फिर भी क्या हुआ कि लगातार आपके कमेंट्स आ रहे थे, और हालांकि जिन छात्र छात्राओं का BA first year का हिंदी का पेपर है उनके लिए मैं बता दूं कि भाई वो जो प्लेलिस्ट बनी हुई इसमें वीडियो जो मॉडल पेपर पड़े हुए हैं 2023 और 2022 के, उनको देख लीजिएगा, आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगे। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को लाइक और शेयर बस कर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। Good night all of you. सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिएगा। कल रात 8 बजे आप जरूर जुड़े। धन्यवाद।